नमस्कार प्यारे साथियों, मैं संदीप चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, आप सबकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो प्यारे दोस्तों एक बार आ जाएंगे आप सभी लोग जल्दी जल्दी से क्लास में। आज प्यारे दोस्तों आपसे मैं पहले ही कह रहा हूं, आज क्लास को पहले तो शेयर कर दो सभी लोग। आज नवीन से ये होड़ लगी हुई है कि नवीन ने कहा भाई एक हज़ार बच्चे नहीं आएंगे भैया आज। मैंने कहा है मैंने कि एक हज़ार बच्चे आ जाएंगे। तो आज पहले तो ये शर्त है और देखते हैं कौन इस शर्त में। तो आज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग क्लास शेयर कर दोगे ना दिल से तो आज एकदम मजा आ जाएगा। तो एक बार थम्स अप करके बताओ कितने लोग तैयार हैं क्लास शेयर करने के लिए। तो प्यारे दोस्तों good evening, good evening, very good evening. आप सभी लोग आ जाओ जल्दी जल्दी से क्लास में, जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाएंगे। और जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो टॉपिक रहने वाला है नंबर सीरीज। नंबर सीरीज का हमारा टॉपिक रहने वाला है। पूरी कोशिश होगी कि आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से ये टॉपिक क्लियर किया जाएगा। थोड़ा स्पीड से ही चलेंगे। मैं प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन अब से पहले एसएससी ने पूछे हैं उन सभी क्वेश्चनों को लेकर आ गया हूं और इन क्वेश्चनों के बीच में ही आप लोगों को सेवन स्टार वाले क्वेश्चन भी मिलेंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि मैं आप लोगों को अलग से स्पेशली नहीं लिख के लाया कि भैया इस पे सेवन स्टार लगा हुआ है। जो क्वेश्चन थोड़ा ठीक ठाक होगा आप अपने आप समझोगे कि वो सेवन स्टार में ही जा रहा है। बात आ रही है समझ में? तो प्यारे दोस्तों एक बार बताएंगे क्या आज के सेशन के लिए आप तैयार हैं? बताओ भाई जल्दी से बताओ, क्या आज के, क्या आज के सेशन के लिए आप तैयार हैं? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ईमानदारी से तैयार होंगे। कॉपी पेन ले लीजिए अपने हाथ में और कर दीजिए क्लास को प्रारंभ। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन भैया जी मैं भी आ गया, बहुत अच्छी बात है। ओके ओके ओके, तो करते हैं शुरू एक बेहतरीन मोटिवेशनल बात के साथ कि भुलाकर अपने सपनों को जिया तो क्या जिया, अगर है दम तो उन्हें पूरा करके दिखा और लिख दे अपनी मेहनत से एक ऐसी कहानी और बोल उस किस्मत को अब दम है तो मिटा के दिखा, मिटा के दिखा, मिटा के दिखा। ये रहा आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने और बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या है। पहला ही क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छे लेवल पर है, बहुत शानदार लेवल पर है, तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रत्येक क्वेश्चन के साथ मैं आपको बताता चलूंगा कि क्वेश्चन के पीछे का लॉजिक क्या है।
प्यारे दोस्तों लास्ट की संख्या देखो कितनी बड़ी है, तिरपन सौ छियालीस है। उससे पहले यहाँ एक सौ बहत्तर है, हालांकि बीच में एक क्वेश्चन मार्क है। मैं गारंटी से कह सकता हूं कि इस क्वेश्चन के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर जो लॉजिक चल रहा है वो लॉजिक चल रहा है, वो लॉजिक चल रहा है किस चीज का, गुणा श्रृंखला का लॉजिक चल रहा है। गुणा श्रृंखला का मतलब होता है कि जब लास्ट की दो संख्याओं का अंतर बहुत ज्यादा हो जाए तो हमेशा गुणा श्रृंखला लगता है। इस बात को आप याद रखना, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। तो मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, यहां पर देखो दो से तीन कैसे बना भाई, दो से तीन कैसे बनेगा, दो एकम दो प्लस एक कर दो तो तीन आएगा भाई, दो एकम दो और एक तीन आएगा, और यहां पर एक का वर्ग भी जोड़ोगे तब भी तो ये तीन ही आएगा, और यहां पर तो ये तीन बन जाएगा, हाँ या ना। फिर ये क्या है, तीन है, तो तीन में अगर मैं दो की गुणा करूं और प्लस दो का वर्ग कर दूं तो ये दस बनेगा, बोलो हाँ या ना भाई। तीन दूनी छह और प्लस दो का वर्ग चार, छह और चार दस हो गया, ये दस है। आगे देखो ये दस है तो दस गुणा कितना, तीन, पहले एक की गुणा फिर दो की फिर तीन की, और प्लस कितना, तीन का वर्ग कर दो तो दस या तीस और तीन का वर्ग नौ, उनतालीस हो गया। प्यारे दोस्तों अब, अब यहां पर उनतालीस आया, उनतालीस गुणा कितना, चार प्लस चार का वर्ग, तो उनतालीस गुणा चार, छह प्लस चार का वर्ग करूंगा तो एक सौ बहत्तर आएगा, और एक सौ बहत्तर में मैं सेम यही लॉजिक लगाऊंगा कि पांच की गुणा करूंगा और पांच का वर्ग करूंगा। सॉल्यूशन करके देखो, जल्दी से बताओ क्या सही है। तो एक सौ बहत्तर पंजे कितने हो गए, एक सौ बहत्तर पंजे, पांच दूनी दस की जीरो हासिल लगे एक, पांच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस का छह हासिल तीन, पांच एकम पांच तीन आठ, आठ सौ साठ बन गया, और पांच का वर्ग कितना पिचासी, तो इसमें पिचासी और जोड़ दीजिए, सॉरी पांच का वर्ग कितना पच्चीस, तो इसमें पच्चीस जोड़ दो, पांच सौ साठ, आठ सौ साठ और पच्चीस कितना हो गया, आठ सौ पिचासी हो गया। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। पहला ही क्वेश्चन सेवन स्टार का था, बहुत दमदार बहुत शानदार क्वेश्चन था जो सबसे पहला क्वेश्चन था, और आपने बहुत बढ़िया तरीके से आंसर भी दिया। प्यारे दोस्तों बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, मस्त सवाल था। पहला ही सवाल, पहला ही सवाल एकदम शानदार सवाल था। और प्यारे दोस्तों अब तीन बच्चों के नाम लिए जाएंगे क्लास में जो सबसे पहले आंसर देंगे। थम्स अप ठोको, तैयार हो कंपटीशन के लिए, यानी, यानी जो तीन बच्चे आंसर देंगे उनके पहले तीन बच्चों के नाम लिए जाएंगे।
तो प्यारे दोस्तों, यहां पर तीन बच्चों के लिए नाम बोले जाएंगे। हो सकता है आपके फोन का नेट थोड़ा बहुत आगे पीछे चल रहा हो तो आपके पास नाम इधर उधर पहुंचे। मैं अपनी स्क्रीन के माध्यम से बिल्कुल आ, मतलब ईमानदारी के साथ आपको रिव्यू दूंगा, ठीक है। तो मास्टर को मास्टर को किसी का नाम ना बोले ना तो बेईमान घोषित मत करना, क्योंकि मुझे आप लोगों में सब लोगों से लगाव बराबर बराबर का प्यार है, किसी से कम ज्यादा नहीं है, ठीक है भाई। तो बच्चे ये रहा अगला सवाल, जल्दी से बताओ से बताएंगे आंसर क्या है। पहले तीन दोस्तों का नाम लिया जाएगा बोर्ड पर से, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। ऑप्शन नहीं बताना है बेटा, लिख के बताना है कि संख्या कौन सी है। पहला अभिषेक भार्गव का आंसर है, अभिषेक भार्गव का आंसर है। देखो हरिश्चंद्र का भी आंसर है ऑप्शन सी, लेकिन बच्चे उन्होंने जो बताया है सी। चलो इस बार आपको पता नहीं था, मुकेश कुमार का तीसरा नंबर है। तो तीन नाम मैं ले चुका हूं। और प्यारे दोस्तों जो नाम है ना, ए बी सी डी मत बोलो, ऐसे बोलना है आपको कि संख्या कौन सी है, ठीक है। अब की बार ए बी सी डी बोल दी, आपको पता नहीं था, आगे से आपको संख्याएं बोलनी है। अब आएगा कंपटीशन का स्वाद, तो ध्यान से देखो। सात से सात कैसे बना जब एक की गुणा हुई है? सात से साढ़े दस कैसे बना जब एक पॉइंट पांच की गुणा हुई है? भाई सात में डेढ़ की गुणा करूंगा तो दस पॉइंट पांच बनेगा, दस पॉइंट पांच में यानी साढ़े दस में दो की गुणा करूंगा तो इक्कीस बनेगा, इक्कीस में ढाई की गुणा करूंगा तो मेरे पास बनेगा बावन पॉइंट पांच, और बावन पॉइंट पांच में अगर करूंगा तीन की गुणा तो मुझे मिलेगा एक सौ सत्तावन पॉइंट पांच। गुणा का केस कहता है कि हर बार संख्या जो बढ़ रही है वो आधे आधे से बढ़ रही है, आधे आधे से बढ़ रही है। बोलो जल्दी से, क्लास शेयर करेंगे एक बार सभी प्यारे दोस्त, एक बार जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे। बात है एक हजार बच्चों की। मैंने आपसे कहा था कि नवीन से बहुत जबरदस्त शर्त लगी हुई है, एक हजार बच्चे आज क्लास में नहीं आए तो कल मैं इसे मुंह नहीं दिखाऊंगा अपना क्लास में, ठीक है ना। तो एक बार जल्दी से प्यारे दोस्तों एक बार क्लास को शेयर कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूं, फिर से तीन बच्चों के नाम लिए जाएंगे। ये रहा अगला सवाल आज का आपके सामने, बताओ भाई जल्दी, बताओ भाई जल्दी से आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। एबीसीडी नहीं बताना है, ऑप्शन बताना है कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन बताना है कौन सा है। नितिन मौर्य का सबसे पहले, सौरभ सैनी बिजनौर से दूसरे नंबर पर हैं और तीसरे नंबर पर हैं अभिषेक, अभिषेक का आंसर तीसरे नंबर पर है। इस प्रकार से मेरे तीन दोस्तों के आंसर आए हैं। वेरी गुड, Very good very good very good. देखो ध्यान से क्या कहते हैं, यहां पर तो टोचा सा लॉजिक था, यानी कि तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, साठ तिया एक सौ अस्सी, गुणा हो रही है पहले पांच की, फिर चार की, फिर तीन की। बोलो गुड्डा जी अब कितने की होगी? दो की। एक सौ अस्सी दूनी तीन सौ साठ। जवाब है ऑप्शन नंबर सी। बोलो क्या बात समझ में आई है? तो बढ़ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर भैया जी, ये रहा सवाल। बोलो भाई जल्दी से आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलो आंसर क्या होगा। देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले सबसे सही आता है। बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ एक बार किसका आंसर सबसे पहले आएगा। जल्दी से एक बार बताओ भाई क्वेश्चन का आंसर क्या है, किसका आंसर है सबसे पहले? प्रांजलि, प्रांजलि का आंसर है सबसे पहले। प्रांजलि के बाद रोहित का आंसर है और फिर डू टू का आंसर है। डू टू ये कैसा नाम है? चलो तो एक बार देख लेते हैं कि क्या आंसर है। बेटा ए बी सी डी नहीं बताना, आपको बताना है कि कैसे कैसे है। तो चेक कर लेते हैं एक बार कि आखिरकार लॉजिक क्या है। ग्यारह और चौदह का अंतर कितना है? तीन का अंतर है। ग्यारह से चौदह तीन बड़ा है। चौदह और छब्बीस का अंतर कितना है? बारह का अंतर है। छब्बीस और तिरपन का अंतर कितना है? सत्ताईस है। तिरपन और एक सौ एक का अंतर कितना है? तिरपन और एक सौ एक का अंतर कितना है? देखो ग्यारह में से तीन गया आठ और नौ में से पांच गया चार, अड़तालीस का अंतर है, अड़तालीस का अंतर है। अब एक और बार अंतर निकालो। जब डिफरेंस से सवाल क्लियर ना हो तो डबल डिफरेंस पर जाएंगे, जब डिफरेंस से सवाल क्लियर ना होगा तो डबल डिफरेंस पर जाएंगे। तो मैंने कहा तीन और बारह का अंतर कितना है? नौ। बारह सत्ताईस का कितना है? पंद्रह। सत्ताईस और अड़तालीस का कितना है? इक्कीस का अंतर है। बेटा नौ का, पंद्रह का, इक्कीस का, नीचे सबसे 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 नीचे वाली संख्या देखो, छह छह की संख्याएं बढ़ रही हैं। तो नौ छह पंद्रह, छह इक्कीस, इक्कीस और छह कितना? सत्ताईस आएगा। और अड़तालीस और सत्ताईस जुड़कर कितना हो जाएगा? पिचहत्तर हो जाना चाहिए, पिचहत्तर हो जाना चाहिए, पिचहत्तर होना चाहिए ना? हाँ जी पिचहत्तर होना चाहिए। और जब पिचहत्तर को एक सौ एक में जोड़ोगे तो आपको एक सौ छिहत्तर की प्राप्ति होगी। बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। और जल्दी से बताओ, एक हजार बच्चे भी क्रॉस हो चुके हैं इस समय बहुत शानदार तरीके से, और वो भी शुरू की मात्र ग्यारह मिनट के अंदर। बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बहुत प्यार। एक बार क्लास को ऐसा नहीं अब शेयर नहीं करोगे, आज बारह सौ तक मामला जाना चाहिए। एक बार दिखा दो अपने संगठन की शक्ति बहुत शानदार तरीके से, ठीक है ना भाई? चलो इसे हटाओ पहले आके जल्दी से। यहां तक बताएंगे क्या बात क्लियर है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। आज की क्लास का पांचवा सवाल, तीन दोस्तों के नाम फिर से बोले जाए।
तो बताएंगे जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। पांचवा सवाल आपके सामने बोर्ड पर है, पांचवा क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पर है और आंसर आ चुका है सबसे पहले अंकुल यादव जी का। दीपक कुमार दूसरे नंबर पर है और ऊषा पाल का तीसरा स्थान है, ऊषा पाल का तीसरा स्थान है। तो प्यारे दोस्तों अब देखते हैं आखिर क्या है इस क्वेश्चन की खास बात, जिसे लॉजिक नहीं पता, डिफरेंस पर आइए, डिफरेंस से आंसर निकालिए। तो मैंने कहा तेरह और सत्रह का अंतर चार है, तेरह और सत्रह का अंतर चार है रे, चार है रे, चार है। तो यहां देखो सत्रह और छब्बीस का कितना है, नौ है। छब्बीस और इक्यावन का कितना है, छब्बीस और इक्यावन का है, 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 छब्बीस दस छत्तीस दस छियालीस, ये तो कुछ ज्यादा ही बन रहा है। तो ग्यारह में से छह गया पांच और चार में से दो गए पच्चीस का अंतर है। सर यहां पर कितने का आएगा चेक करो, पहले दो का वर्ग है, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, पांच का वर्ग। सर दो का वर्ग, तीन का वर्ग, पांच का वर्ग, दो तीन पांच अभाज्य संख्याएं चल रही हैं, बोलो हाँ या ना। तो देखो दो का वर्ग, तीन का वर्ग, सर फिर देखो, सर फिर देखो, सर फिर देखो, पांच का वर्ग, अब सात का वर्ग कर दो, उनचास और उनचास और छप इक्यावन को जोड़ो तो उनचास और इक्यावन हो गया सौ, उनचास और इक्यावन हो गया सौ, यानी हंड्रेड। आपके क्वेश्चन का आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी। बोलो दोस्तों क्या बात क्लियर है? बोलो दोस्तों क्या यहां तक बात सभी प्यारे दोस्तों को, साथियों को क्लियर है कि नहीं है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार एकदम। अरे वाह, एक बालक तो सात हजार सात सौ सतहत्तर आंसर कर रहा है। जय हो प्रभु, जय हो बेटा, बहुत दूर से आए हो, हैं? बहुत दूर से आया हूं मैं, खाली हाथ न जाऊंगा, सिलेक्शन लेके जाऊंगा, सतहत्तर दे के जाऊंगा। बेटा बहुत तगड़ा खिलाड़ी है बेटा, तू बहुत ही तगड़ा खिलाड़ी है। आंसर बता रहा सात हजार सात सौ सतहत्तर, ना ऑप्शन में रख रखा है एग्जामिनर ने ना कुछ। बहुत बढ़िया, मासूम गर्ली भी क्लास में हंस रही है आज तो। वाह गुड़िया, तेरी मुस्कुराहट भी अजीब है लाली, बहुत सुंदर। एक तो यूं कर रही है हाय हाय, चलो बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एक बार अगला सवाल आज की क्लास का, बताओ इसका आंसर क्या है। बहुत शानदार तरीके से आ जाओ जल्दी से, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी से बताओ what is the answer of this question. जल्दी से बताएंगे सभी प्यारे प्यारे दोस्त इस क्वेश्चन का आंसर। पहले नंबर पर चिंटू जी का आंसर है, चिंटू जी, चिंटू जी का आंसर है। दूसरे नंबर पर कौन है? अमर आजमगढ़, बहुत बढ़िया। और तीसरे नंबर पर हरिश्चंद्र का आंसर है, बहुत सुंदर, बेहतरीन, आए हाय, बहुत बढ़िया। तो देखते हैं क्या है लॉजिक। सर कुछ है भी तो नहीं, डायरेक्ट दो की गुणा दो की गुणा, दो की गुणा, दो की गुणा कुछ भी तो नहीं है। तो 712 में दो की गुणा करनी है। कुछ गरीब आदमी ऐसे हैं जो 712 में दो की गुणा ऐसे करेंगे, दो दूनी चार, दो एकम दो, सत्ते चौदह। कुछ इतने तगड़े खिलाड़ी हैं वो हिसाब लगाएंगे, 712 हटाओ भाड़ में, सीधे 700 दूनी चौदह और बारह दूनी चौबीस, तो सीधा चौदह सौ चौबीस। बोलो यस और नो, ऑप्शन नंबर बी सवाल का आंसर है कि नहीं है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक बालक क्लास में भाई साहब जब से एक ही कमेंट कर रहा हर सवाल के लिए, टुच्चा सा प्रश्न है, बस हर सवाल को यूं लिख दे टुच्चा सा प्रश्न है। और सुनो एक खास बात यह है, होया यहाँ पे अभी तक है ना ये सवाल हुआ इस पर, ये, ये आज तक नहीं है, इसका वो वाला किस्सा है, सब में नकल निकाल लेगा, सब में नकल निकाल लेगा, कोई बात नहीं है भैया, बहुत बढ़िया। चलो तो ये बात क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं भाई, आज की क्लास का अगला सवाल बहुत शानदार तरीके से आ जाओ। बताओ भाई जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताओ भाई जल्दी से इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। इस बार बच्चों के नाम नहीं लिए जाएंगे प्यारे दोस्तों, इस बार नाम नहीं लिए जाएंगे, तो जल्दी से बताओ क्या है, इस बार नाम नहीं लूंगा। तो 67, 70, 76, 85। सबसे पहले देखो क्या है, ये तीन का अंतर है, ये छह का अंतर है, ये कितने का है, ये कितने का है, छिहत्तर और नौ पिचासी, नौ का, तो तीन छह नौ, अब बारह का अंतर निकाल दो तो ये 97 आएगा। इसके ऑप्शन मैंने इसीलिए तो नहीं दिए, मतलब ऑप्शन तो दिए लेकिन टॉप थ्री के नाम इस वजह से नहीं लिए क्योंकि ये सवाल बहुत छोटा सवाल था, ये सवाल बहुत छोटा सवाल था, इस वजह से मैंने इसमें आप लोगों के सामने नाम नहीं लिए। बोलो यहां तक बात क्लियर है कि नहीं है? और जिसने इस सवाल का आंसर भी गलत किया है ध्यान रखना, उसे तो भाई साहब भगवान भी यूं कहेंगे कि प्यारे गुड्डा तूने इस सवाल का आंसर गलत किया तो किया कैसे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हुए आज की क्लास का एक और शानदार अगला सवाल, आज की क्लास का एक और शानदार अगला सवाल, ये थोड़ा अच्छा सवाल है, जल्दी से बताओ भाई आंसर क्या है इस बार, इस बार का आंसर क्या है? रोहित कह रहे हैं नेहा जी क्या हाल है, बहुत बढ़िया बेटा, लगो रहे क्लास में ते खाली हाथ मत चले जाइए, सवाल के आंसर आ जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं तो कुछ ना कुछ लेके जरूर जाइए। बहुत बढ़िया, मुबारक हो, मुबारक हो। बताओ भाई जल्दी से बताओ यहां पर क्या लॉजिक है, जल्दी से बताओ। तो प्यारे दोस्तों ध्यान देने लायक बात है क्वेश्चन के अंदर, कि यहां से ये नवासी से बयासी बना है, यानी बीच वाले माइनस सात है, ओवरलैप सीरीज चल रही है, यानी कि माइनस सात हो रहा है, एकांतर श्रृंखला लगी हुई है, एक के अंतर पर श्रृंखला लगी पड़ी है। तो यहां पर देखो बयासी से अगर पिचहत्तर बात करूं तो माइनस सात है, यहां पिचहत्तर से माइनस सात करूं तो सिक्सटी एट आएगा। यानी ये जो ये जो पैटर्न ऊपर वाला लॉजिक चल रहा है इसके अंदर माइनस सात माइनस सात, हाँ साहब क्या माइनस सात का लॉजिक चल रहा है। तो यहां पर देखो चौरासी से उन्यासी कितना है सर, ये कितना है माइनस पांच, उन्यासी से चौरासी चौहत्तर कितना है माइनस पांच, चौहत्तर से भी माइनस पांच कर दो और चौहत्तर में से पांच माइनस करूंगा तो कितना आएगा सिक्सटी नाइन। आंसर है ऑप्शन नंबर बी। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहन, ये सभी के सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात समझो, ये सभी के सभी प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन हैं। बोलो यहां तक बात क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। यहां तक बात बताओ भाई, क्लियर हो रही है, समझ में आ रही है या कोई डाउट है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अभी कहानी आधा घंटा से ज्यादा की क्लास बची है, तो बताएंगे जल्दी से इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर क्या होगा, बताओ जल्दी से, बेहतरीन आंसर क्या होगा प्यारे दोस्तों। बताओ भाई जल्दी से, एक आंसर चला गया है, जल्दी से बताओ। चिंटू जी का एक और बार फर्स्ट स्थान प्राप्त हुआ है क्लास में। दूसरे नंबर पर कौन है? दूसरे नंबर पर कौन है? लकी मौर्य का आंसर है। और तीसरे नंबर पर किसका है? नवीन दिखाओ जल्दी से, बुलबुल का आंसर है। तो भैया तीन आंसर यहां पर आते हुए, तो ध्यान से देखते हैं क्या बात बनी है। ये तीन और पांच, सर तीन और पांच कितने का अंतर है? सर तीन और पांच कितने का अंतर है? तो ऐसे कह सकता हूं ये जो तीन बना है ये दो प्लस एक से बना है, दो प्लस एक से बना है कितना? तीन। सर ये पांच किससे बना है? सर तीन प्लस दो से बना है। सर ये आठ किससे बना है? पांच प्लस तीन से बना है। सर ये ग्यारह किससे बना है? सात प्लस चार से बना है। सर अगली संख्या क्या आएगी, किस तरीके से आएगी, क्या कोई भी हिंट है मेरे पास? हाँ सर एक हिंट है। क्या है वो हिंट? देखो सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, वो हिंट क्या है जिस हिंट की मैं बात कर रहा हूं कि क्या हिंट है। तो प्यारे दोस्तों ये जो संख्या है क्या ये दो तीन पांच सात, ये कैसी संख्याएं हैं? ये संख्याएं चल रही हैं अभाज्य संख्याएं। तो अब बताओ सात के बाद अभाज्य संख्या क्या? आठ नौ दस ग्यारह है, तो ग्यारह लिखो यहां, यहां एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस, अब कितना प्लस पांच प्लस, और ग्यारह और पांच सोलह, ऑप्शन नंबर बी। बोलो क्या बात एकदम क्लियर है?
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, एकदम बेहतरीन, धर्राटे से कटवा दी अब के तो तुमने, बहुत जबरदस्त बात कर दी है, बेहतरीन आंसर, एकदम शानदार, एकदम शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। बच्चे एक बार हंस के दिखाइए वो लोग जिन्होंने तुक्का मारा था और सही लग गया है, हंस के दिखाओ। उनकी भी तो एक अलग ही अपना एक अलग ही सिस्टम है कि जी हमने तो तुक्का लगाया था फिर भी आंसर ठीक बन गया, उनका भी एक गजब का सिस्टम है। बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। हंसने लग गए मेरे चीता बेटे, तुम्हारी मुस्कुराहट आय हाय आय हाय, तुम्हारी मुस्कुराहट भी गजब की है भाई साहब, इन लोगों का भी तोड़ नहीं है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, मतलब इन लोगों का भी एक अलग ही जलवा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हुए आज की क्लास का दसवां सवाल। मेरे दोस्त आजा, बैठ जा जल्दी कुर्सी पे, ठीक है ना, बहुत शानदार तरीके से आ जाओ, एकदम बेहतरीन तरीके से, बहुत बढ़िया। बताओ भाई जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताओ जल्दी से बताओ यार क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चिंटू जी बेटा क्या खाए के आए हो आज, तो है सबके आंसर ही पहले आ रहे हैं। अमन प्रजापति का है, फिर अमर आजमगढ़ का है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार बच्चों, जिनका भी आंसर है बहुत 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 अच्छी बात है। तो ध्यान से देखो, ये ग्यारह एकम ग्यारह और माइनस दो तो नौ हो गया, ग्यारह एकम ग्यारह माइनस दो नौ हो गया। बेटा ये नौ से पंद्रह क्या है, नौ दूनी अठारह माइनस तीन हो गया। पहले एक की गुणा फिर दो की गुणा, पहले एक की पहले एक की गुणा फिर दो की गुणा, अब तीन की गुणा कर दो ना, तीन की गुणा कर दो ना। अब सुनो ध्यान से, मैंने कहा एक दो तीन, पहले दो माइनस फिर तीन माइनस फिर चार माइनस करो तो पंद्रह या पैंतालीस में से चार गई तो इकतालीस ही तो बचेगा। अरे हाँ या ना, इकतालीस ही तो बचेगा। आगे देखो तो यहां पर कितने की गुणा करूंगा, चार की। इकतालीस चौका कितना, चार एकम चार, चार चौक सोलह, एक सौ चौसठ माइनस कितना कर दो पांच, एक सौ चौसठ में से पांच घटाना कोई बड़ी बात नहीं है, एक सौ चौसठ में से पांच घटेगा तो एक सौ उनसठ आएगा, एक सौ उनसठ आएगा। बताओ भाई क्लियर है? जल्दी से बताएंगे सभी प्यारे बहन भाई, क्या क्या यहां तक की बात सभी प्यारे दोस्तों को क्लियर है? एक एक बात समझ में आई है या नहीं आई है? बताओ भाई जल्दी से, बात एकदम क्लियर है। तो प्यारे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए बताएंगे ग्यारहवें।
जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा, एक बार जल्दी से बताएंगे सभी प्यारे बहन भाई, जल्दी से बताएंगे। देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले सबसे सटीक आंसर आता है। सबसे सटीक सबसे पहले आंसर आता है कार्तिक का आंसर सबसे पहले है। बहुत बढ़िया कार्तिक, वेरी गुड बच्चे। आगे दिखाओ नवीन जल्दी जल्दी किसका आंसर है दूसरे नंबर पर। अभिषेक भार्गव का आंसर है और चिंटू जी का आंसर दूसरे नंबर पर था, भार्गव जी से पहले दिखा नहीं, कोई बात नहीं है, बहुत सुंदर। तो देखते हैं क्या लॉजिक है, पहले डिफरेंस निकालो। तो तिरपन और इकसठ का अंतर कितना है? आठ का अंतर है। इकसठ और अट्ठासी का अंतर बताओ कितने का है? इकसठ और अट्ठासी का, इकसठ दस इकहत्तर दस इक्यासी और सात सत्ताईस का अंतर है। सर ये कितने का है? चौसठ का अंतर है। भैया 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 बारह में से आठ गए चार, चौदह में से आठ गए छह, और ये कितने का है? सात में से दो गए पांच और सात में से पांच गए दो और एक, ये एक सौ पच्चीस का अंतर है। तो ध्यान से देखो एक बार कि आखिरकार क्या बात है इस क्वेश्चन के अंदर। तो मैंने कहा आठ दो का क्यूब, सत्ताईस तीन का क्यूब, चौसठ चार का, एक सौ पच्चीस पांच का। अब छह का क्यूब दो सौ सोलह का अंतर जाएगा। ये जितने भी डिफरेंस निकल के आए हैं दोबारा से बता रहा हूं, अगर अगर सवाल के अंदर एसी बंद कर दे, अगर सवाल के अंदर प्यारे दोस्तों आप लोगों को कोई भी लॉजिक समझ में नहीं आ रहा है तो एक ही सबसे बेहतरीन लॉजिक होता है कि आप वहां पर संख्याओं का डिफरेंस निकाल लीजिए। तो ये जो डिफरेंस है सबके सब क्यूब हैं। तो ये दो सौ सोलह यानी कि इसमें जोड़ दो सात छह तेरह का तीन हासिल लगे एक, सात और एक आठ और एक नौ, दो और दो चार सौ तिरानवे, आंसर ऑप्शन नंबर बी आएगा, चार सौ तिरानवे ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल मेरे दोस्तों ये रहा आपके सामने। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, आज की क्लास का अगला सवाल ये रहा आपके सामने। मुझे बताओ जल्दी से इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, जल्दी से बताएंगे प्यारे दोस्तों। एक बार आवाज चेक कर लो नवीन। तो मुझे बताओ जल्दी से सभी प्यारे बहन भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर क्या है। लो बताओ भाई जल्दी से, लाओ इन्हें ऊपर से ढूंढ के, किस किस का आंसर है सबसे पहले ढूंढ के लाओ। तो सबसे पहले मोहन गोस्वामी का आंसर है, दूसरे नंबर पर सौरभ सैनी बिजनौर का आंसर है और तीसरे नंबर पर घनश्याम हर का आंसर है। बहुत बढ़िया घनश्याम हरो, तुमने कमाल कर रखो बुढ़ापे में। चलो आ जाओ भाई जल्दी से। भाई घनश्याम नाम के एक व्यक्ति हैं हमारे गांव में ना, बड़े बूढ़े हैं, तो मुझे थोड़ी सी उन्हीं की याद आ गई। मैंने सोचा आज तो मुझे लगे उन्होंने आंसर लपेट दिया दिखे। चलो बहुत बढ़िया, ये तो कोई और है, चलो कोई बात नहीं है। चार चार की गुणा चार चौक सोलह, सोलह चौका चौसठ, चौसठ चौका दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन चौका। इस दा मेरे सवाल को आंसर कैसे निकाल दूंगा?
तो चार छिंग चौबीस का चार हासिल दो, चार पंजे बीस और दो बाईस का दो हासिल दो चार दूनी आठ और दो दस, एक हजार चौबीस। ऑप्शन नंबर डी मेरे क्वेश्चन का राइट आंसर है। बोलो किसी को कोई दिक्कत है? बोलो किसी भी बच्चे को, किसी भी साथी को कोई भी समस्या, दुख दर्द, तकलीफ, परेशानी, हारी बीमारी हो तो बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हुए आज की क्लास का तेरहवां सवाल आपके सामने, बताओ जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तेरहवें क्वेश्चन का राइट बताओ भाई जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताओ आंसर क्या, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सभी प्यारे बहन भाई बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बताओ भाई जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। जो क्वेश्चन आप इस समय बोर्ड पर देख पा रहे हैं थोड़ा सा स्पेशल क्वेश्चन है और मैं आपको फिर से बताना चाहूंगा कि जब संख्याओं का अंतर ज्यादा हो तो गुणा श्रृंखला के चांस होते हैं। जब संख्याओं का अंतर ज्यादा हो तो गुणा श्रृंखला के चांस होते हैं। तो देखो भैया कैसे निकालूंगा, तेरह दूनी छब्बीस और तीन उनतीस होता है, बोलो हाँ या ना। तेरह दूनी छब्बीस और तीन उनतीस होता है दोस्तों। ऐसे ही आगे संख्याओं को बढ़ाएंगे ना तो आगे हम बढ़ाएंगे, उनतीस दूनी अट्ठावन और चार बासठ होता है। उनतीस दूनी अट्ठावन और चार बासठ होता है। प्यारे दोस्तों बासठ दूनी कितना, बासठ दूनी कितना, साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ चौबीस और पांच एक सौ उनतीस होता है। एक सौ उनतीस दूनी और प्लस छह कर दो, दो सौ चौसठ। इसने क्या किया, हर बार दो की गुणा हुई है और हर बार एक एक की वृद्धि हुई है। तो यहां पर देखो मैं दो की गुणा करूंगा और प्लस सात करूंगा। तो प्यारे दोस्तों अब ध्यान देने लायक बात है कि किस तरीके से आंसर करेंगे, किस तरीके से आंसर। तो दो सौ चौसठ दूनी कितना हो गया, दो सौ चौसठ दूनी दो चौक आठ, दो छिक्के बारह का दो हासिल एक, दो दूनी चार और एक पांच, पांच सौ अट्ठाईस और सात जोड़ दो, पांच सौ अट्ठाईस और सात पांच सौ पैंतीस बनेगा, पांच सौ अट्ठाईस और सात पांच सौ पैंतीस बनेगा। और ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। बोलो क्या यहां तक बात सभी प्यारे दोस्तों को क्लियर है? बोलो क्या यहां तक बात सभी प्यारे दोस्तों को क्लियर है, समझ में आई है, किसी को कोई आपत्ति तो नहीं है? चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ जाओ। आज की क्लास का चौदहवां सवाल। स्पीड मुझे पता है ना कम है ना ज्यादा है, बहुत बढ़िया स्पीड चल रही है क्लास की और आप।
बताओ भाई किसका आंसर इस बार सबसे पहले आता है? स्पीड पकड़ो बच्चे, स्पीड का ही तो खेल रखना है पेपर में, स्पीड का ही खेल रखना है। मैं एकदम सही आंसर की तलाश में हूं, सही आंसर की तलाश में हूं, देख रहा हूं किसका है। अंकुल यादव का आंसर है पहले, सबसे पहले अंकुल यादव जी का आंसर है, दूसरे नंबर पर चिंटू जी का आंसर है और तीसरे नंबर पर है अफजल खान। अफजल खान, बहुत बढ़िया बच्चों। तो ये तीन बच्चों का आंसर था। देखते हैं क्या है। तो नौ प्लस चार तेरह है, तेरह चौका बावन, पहले प्लस चार फिर गुणा चार, बावन और चार छप्पन, छप्पन चौका दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस चार दो सौ अट्ठाईस, एक बार प्लस चार, एक बार गुणा चार, प्लस चार गुणा चार, प्लस चार गुणा चार, धड़ाधड़ धड़ाधड़ ऐसे चल रहा है। तो यहां पर मैं कितने की गुणा कर दूं, चार की गुणा, तो चार अट्ठे बत्तीस का दो हासिल तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह का एक हासिल एक, चार दूनी आठ और एक, आ, आ क्या कर रहा हूं मैं, क्या कर रहा हूं, तो ये आएगा दो सौ, चार अट्ठे बत्तीस का दो हासिल तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह का एक हासिल एक, चार दूनी आठ और एक नौ, नौ सौ बारह है ऑप्शन नंबर सी, नौ सौ बारह है ऑप्शन नंबर सी मेरे क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों। यहां तक बताओ, किसी भी प्यारे साथी को, किसी भी बच्चे को कोई भी दिक्कत हो तो मुझे बताओ, यहां तक बात एकदम बेहतरीन तरीके से क्लियर हुई है कि नहीं हुई है। तो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल रहा हूं। आज की क्लास का अगला सवाल, जल्दी से बताओ आंसर क्या है, जल्दी से बताओ मुझे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है दोस्तों, गलत नहीं होना चाहिए। बताएंगे एक बार जल्दी से सही जवाब क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ एक बार। दो छह बारह बीस तीस, आगे बताओ क्या आंसर होगा, जल्दी से बताओ। डिफरेंस निकाल लेना अगर कुछ भी समझ में ना आए। 42 आंसर आ चुका है बहुत सारे लोगों का। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत शानदार, बहुत शानदार। अब देखते हैं कि क्या कहानी है इस क्वेश्चन के अंदर की। तो मैंने कहा दो से छह चार का अंतर, छह से बारह छह का, बारह से बीस आठ का, फिर दस का अंतर है। तो चार छह आठ दस, बोलो कितने का अंतर है, बारह का अंतर होगा। और तीस और बारह कितना होगा, बयालीस होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो मेरे क्वेश्चन का आंसर है फोर्टी टू, बेहतरीन तरीके से, बहुत बढ़िया। सर क्या मैं ब्लॉक हूं, मेरा कमेंट शो नहीं हो रहा है। बेटा तेरा कमेंट शो नहीं रहा है मतलब शो नहीं, अच्छा शो नहीं कर रहा है। मैंने सोचा कि भाई साहब आज के युग में कमेंट भी सो जाते हैं। कोई बात नहीं बेटा, आपका कमेंट शो हो रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। सर आवाज कट कट के आ रही है बीच में, बेटा कट कट के नहीं आ रही है, सही आ रही है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, इस सवाल का आंसर बताओ, जल्दी से बताओ सोलहवें क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताओ।
बताओ भाई जल्दी से क्या आंसर होगा। बेटा जब तुम्हें लगता है ना कि आवाज कट रही है, तब मैं नवीन को यह बता रहा होता हूं कि सही आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ताकि नवीन मेरे भाई आप लोगों के उसी आंसर को निकाल के लाए जिसका आंसर है, उसी बच्चे को ढूंढ के लाए। तो नवीन किसका आंसर आया पहले? सबसे पहले, सबसे पहले किसका आंसर आया है दिखाओ। सबसे पहले आया है किसका है? गौरव का आंसर है सबसे पहले, ये रहा गौरव कुमार का सबसे पहले है। दूसरे नंबर पर लकी मौर्य है, ए? चिंटू जी, ओके ओके ओके, चलो बहुत बढ़िया। तो देख लेते हैं एक बार कि क्या इस बार कैसे कैसे सही आंसर है। तो प्यारे दोस्तों छियासठ से सतहत्तर का अंतर है ग्यारह है, सतहत्तर से नब्बे का अंतर कितना है तो ये होगा तेरह का अंतर, नब्बे से एक सौ सात कितना है तो ये आएगा दस और सात सत्रह का अंतर। सर ये कितने का आएगा तो ये उन्नीस का अंतर आएगा। सर अब कितने का डिफरेंस निकालूं, अब कितने का डिफरेंस निकालूंगा तो ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस सभी की सभी अभाज्य संख्याएं हैं। तो यहां पर उन्नीस के बाद क्या होता है तेईस होगा। भाई उन्नीस के बाद तेईस ही तो है अभाज्य संख्या, तो एक सौ छब्बीस और तेईस जोड़ दो, एक सौ उनचास आंसर लगा दो। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का आंसर होगा। एक साथी कह रहा है भैया दोबारा से बता दो, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने डिफरेंस निकाला और डिफरेंस के बाद में मैंने देखा तो जो डिफरेंस निकल के आ रहा था वो अभाज्य संख्याओं का डिफरेंस निकल के आ रहा था, मैंने जस्ट इतना ही काम किया, उससे ज्यादा नहीं किया। बताओ यहां तक बात क्लियर है? चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या होगा। लाइक वाइक जरूर करते रहना, दिखाना कितने लाइक हुए हैं। प्यारे दोस्त इस बार क्लास में लाइक की संख्या हुई है केवल केवल तीन लोगों की कमी है एक हजार लाइक होने में। प्यारे दोस्तों एक हजार लाइक होने में केवल तीन लोगों की कमी है। बेटा रिकॉर्डिंग पे लगा दे, तीन लोग कौन कौन से हैं जो सुपर थ्री में जाके एक हजार लाइक पूरा कर रहे हैं। प्यारे दोस्तों तीन लाइक की कमी है, एक लाइक, एक हजार, अब एक लाइक की कमी है, केवल एक लाइक की कमी। वेरी गुड दोस्तों, बहुत बहुत प्यार आपका। बताएंगे जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर क्या है। आप लोग पहले डिफरेंस निकालो उसके बाद आंसर कर दो, बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हो। एक सौ पैंतालीस और एक सौ पचहत्तर का अंतर कितना है, तीस का अंतर है, हाँ या ना, तीस का अंतर है। यहां पर देखो कितने का है, हिसाब लगा के बताओ कितने का है। तो दोस्तों यहां पर अंतर साठ का है, साठ का अंतर है। क्यों पांच भैया ये पांच जीरो पांच सत्रह छह तेईस, और ये कितने का है दो सौ पैंतीस दो सौ पैंसठ, ये तीस का अंतर है। भैया SSC CGL की तैयारी कर रहे हो, इतना तो कर ही सकते हो, बताओ हाँ या ना। अरे कर सकते हो कि नहीं, आराम से कर सकते हो।
हाँ भाई बताओ, यहां तक इतना काम कर सकते हो? अरे अगर सीजीएल की तैयारी कर रहे हो तो इतना तो डिफरेंस निकाल ही सकते हो दोस्तों, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं इस बात में। तो मैंने कहा यहां पर देखो, यहां 60 का अंतर है सर, यहां कितने का 30 का अंतर जाएगा सर, यहां कितने का 30 का अंतर जाएगा। बताओ यहां तक बात क्लियर हुई है? तो मेरे दोस्त 325 और 30, 325 और 30 कितना हो गया बताना जल्दी से, 355 होना चाहिए ना, 355 ही तो होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी मेरे क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन आंसर है जितने भी लोगों का इतना आंसर है। बहुत बढ़िया प्यारे दोस्तों, बहुत बढ़िया। चलो भाई अगले क्वेश्चन पे चलें। सर आप आ, सर कुछ बोल दो मोटिवेशन के। अच्छा बेटा, मतलब मोटिवेशन की जरूरत पड़ रही है तुम्हें, पेपर में तुम्हारे में अभी एक महीना भी नहीं बचा है और तुम्हें मोटिवेशन की जरूरत अब पड़ रही है, नहीं पड़नी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, जल्दी से बताओ अठारहवें सवाल का आंसर जल्दी से बताएंगे बच्चे, इस क्वेश्चन का आंसर कितना है। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग बहुत प्यार से इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, सभी लोग बहुत प्यार से इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। एक बार बताएंगे जल्दी से सही जवाब क्या है। पहले आप लोग अगर लॉजिक ना समझ पाए तो आप लोगों को डिफरेंस पर जाकर खेलना है, डिफरेंस निकालो पहले, वो बाद की बात है कि क्या आंसर होगा। तो तेरह और सत्ताईस का अंतर कितना है दोस्तों, चौदह का अंतर है, बताओ हाँ या ना। चौदह और तेरह सत्ताईस हो गया, सत्ताईस और छप्पन का अंतर कितना है, सत्ताईस और छप्पन का अंतर कितना है, उनतीस का अंतर है, उनतीस का अंतर है, उनतीस का अंतर है। प्यारे दोस्तों यहां पर कितने का अंतर है, तो ये आएगा तुम्हारा, ये आएगा तुम्हारा क्या, मैंने कहा पंद्रह में से छह गए नौ और दस में से पांच गए पांच, ये छप्पन का अंतर आना चाहिए, सॉरी पंद्रह में से छह गए नौ, हाँ उनसठ का, फिफ्टी नाइन का। ये कितने का आना चाहिए, तो ये आना चाहिए तुम्हारे पास जो अंतर है ये आना चाहिए चौदह में से पांच गए तो नौ और बाईस में से ग्यारह गए तो ग्यारह, एक सौ उन्नीस का अंतर आना चाहिए। अब जो डिफरेंस आपके समक्ष निकल कर आया है, जो डिफरेंस आपके समक्ष निकल कर आया है, अगर इस डिफरेंस की बात करूं ना दोस्तों, तो अगर इस डिफरेंस की बात करूं तो इस डिफरेंस में आप लोग देखो कि डबल डिफरेंस क्या हो सकता है। इसको डबल डिफरेंस में देखूं तो क्या हो सकता है, ध्यान से देखना। तो चौदह से उनतीस कैसे बना, चौदह दूनी अट्ठाईस प्लस एक उनतीस हो गया, चौदह दूनी अट्ठाईस और एक उनतीस हो गया। सर यहां पर उनतीस दूनी अट्ठावन और एक उनसठ हो गया। सर यहां पर उनसठ दूनी एक सौ अट्ठारह और एक एक सौ उन्नीस हो गया। तो सर यहां पर एक सौ उन्नीस दूनी प्लस एक कर दो, है ना, एक सौ उन्नीस दूनी कितना हो गया दो सौ अड़तीस और एक दो सौ उनतालीस हो गया। सर दो सौ उनतालीस को जोड़ दो दो सौ चौंतीस में, दो सौ उनतालीस, नौ चार तेरह का तीन हासिल एक, तीन तीन छह एक सात दो और दो चार, then we can say चार सौ तिहत्तर क्वेश्चन का आंसर है। बताओ किसी को कोई भी दिक्कत है? मेरे दोस्त मेरे भाई, अब हमारा जो बचे हुए दिनों में तैयारी करने का जो हिसाब किताब है वो इस तरीके से चलेगा कि आप लोग बहुत शानदार तरीके से आप लोग कर जाओगे। एक बार पहले थम्स अप करके दिल, दिल से बताओ, क्या आप लोगों को बहुत अच्छी लग रही है आज की क्लास? प्यारे दोस्तों प्रतिदिन देखो, कल की क्लास में तो आप लोगों को पता है, आप लोगों को कल की क्लास में तो पता है कल तो संडे है, क्लास नहीं लूंगा, लेकिन मंडे से फिर अपना एक पूरे रूटीन के साथ हम लोग जुड़ेंगे। प्यारे दोस्तों आप लोगों को ना साढ़े आठ बजते ही क्लास में आ जाना है मंडे को भी, ठीक है ना। तो मंडे को मिलेंगे ना। अभी क्लास अभी ये खत्म नहीं हुई, कभी सोचो भैया क्लास खत्म हो गई, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूं अब जितना समय शेष बचा है तूफान उठा देंगे। और प्यारे दोस्तों कोशिश करेंगे कि लास्ट में एक आध अपनी तरफ से एक दो दो, मैं सोच रहा हूं लास्ट में जब सिलेबस हो जाए तो लगभग तीन से तीन नहीं कम से कम चार पांच प्रैक्टिस सेट तो कर ही लें, ताकि उससे एक बहुत बड़ा आइडिया हो जाए कि किस तरीके से रीजनिंग आ सकती है। सही है ना? चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, जल्दी से इसका आंसर बताओ एक बार, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखते हैं इस बार कौन बताता है टॉप थ्री में। बताओ भाई जल्दी से कौन बताता है टॉप थ्री में इस बार आंसर क्या होगा। मैं आंसर का इंतजार कर रहा हूं और आंसर अभी तक किसी का नहीं आया है। आर्यास गेमर का आंसर है सबसे पहले, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आर्यास गेमर। दूसरे नंबर पर कौन है? चिंटू जी। चिंटू जी वास्तव में आज आपने जो कमाल किया है वो गजब का कमाल है मेरे भाई, है ना। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आज लगभग हर आंसर में इनका नंबर है, पहला दूसरा पहला दूसरा करके। और तीसरे नंबर पर जीतू कुमार हैं, बहुत बढ़िया जीतू। चलो तो ध्यान से देखते हैं एक बार कि इस क्वेश्चन के पीछे का क्या लॉजिक है। तो तेईस और अट्ठाईस का अंतर पांच है, अट्ठाईस और अड़तीस का अंतर दस है, अड़तीस और पचपन का अंतर कितना है? तो ये अड़तालीस सात पचपन सत्रह का अंतर है, और ये अंतर कितना है? पचपन दस पैंसठ दस पिचहत्तर दस पिचासी, यानी कि ये अंतर जाएगा ग्यारह में से पांच गए छह और सात में से पांच गए दो, छब्बीस का अंतर है, ये छब्बीस का अंतर है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत शानदार। तो बच्चे आगे की बातों को चलते हैं। पांच और दस का अंतर कितना है? पांच है। दस और सत्रह का अंतर सात है, सत्रह छब्बीस का नौ है। तो प्यारे दोस्तों अब ये ग्यारह का अंतर आएगा। जब ये ग्यारह का अंतर आएगा तो छब्बीस और ग्यारह सैंतीस हो जाएगा यहां पर, और सैंतीस को किस में जोड़ोगे? इक्यासी में जोड़ दोगे तो सात और एक आठ आएगा, आठ और तीन ग्यारह आएगा, एक सौ अट्ठारह आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। एक सौ अट्ठारह आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। बोलो यहां तक बात क्लियर हुई है दोस्तों?
यहां तक बात क्लियर हुई है, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत शानदार। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी सेवा में ये रहा आज की क्लास का सवाल नंबर 20 आपके सामने दोस्तों। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार तरीके से बताओ भाई जल्दी से किसका आंसर सबसे पहले आता है। जल्दी से बताओ किस बच्चे का आंसर सबसे पहले आ जाएगा। एक बच्चा कह रहा है सर मेरा नाम लो, बेटा आंसर पहले दो तो नाम लूंगा। जल्दी से बताओ, पहले आया है नितिन मौर्य का आंसर, दूसरे नंबर पर है कार्तिक और तीसरे पर है विशाल राठौर। ये तीन बच्चे हैं, नितिन, कार्तिक और विशाल, जिनका आंसर पहले था। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। चलो तो देख लेते हैं एक बार कि क्या इस क्वेश्चन का आंसर कैसे आ जाना चाहिए था। तो प्यारे दोस्तों देखो ध्यान से, ग्यारह दूनी बाईस प्लस सात उनतीस। सर यहां पर मैं गुणा श्रृंखला इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि लास्ट की दो संख्याओं का डिफरेंस ज्यादा है। मैंने आपको ये बात पहले ही बताई थी कि जब लास्ट की दो संख्याओं का डिफरेंस बहुत ज्यादा होगा तो हम वहां पर गुणा श्रृंखला के चांस में जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों यहां देखो उनतीस दूनी अट्ठावन प्लस सात कितना पैंसठ हो गया। सर यहां पैंसठ दूनी कितना एक सौ तीस प्लस सात एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस दूनी प्लस सात, एक सौ सैंतीस दूनी दो सौ चौहत्तर और सात दो सौ इक्यासी हो गया। तो सर दो सौ इक्यासी दूनी प्लस सात ही तो करूंगा, दो सौ इक्यासी दूनी प्लस सात ही तो करूंगा, बोलो हाँ या ना। तो दो सौ इक्यासी दूनी, तो दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह का छह हासिल एक, दो दूनी चार और एक पांच सौ बासठ में सात जोड़ दो ना, तो ये पांच सौ उनहत्तर बनेगा। पांच सौ उनहत्तर बोले तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा, पांच सौ उनहत्तर बोले तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा। बोलो भाई हाँ या ना। आदर्श कह रहे हैं सर आप चिराग बैच में, हाँ भाई नौ बजे से क्लास होगी सोमवार से चिराग बैच में रीजनिंग की, है ना। नौ बजे मैं आपको रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ चिराग बैच में सुबह नौ बजे, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट आज की क्लास का अगला सवाल बताएंगे, इक्कीसवें नंबर का आंसर क्या होगा। जल्दी से बताओ इक्कीसवें क्वेश्चन का जल्दी से आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ आंसर क्या हो जाएगा। बताएंगे सभी प्यारे दोस्त प्यारे बहन भाई क्या आंसर होगा, जल्दी से बताओ। आंसर ऊपर चले गए, पकड़ के लाओ 143 वालों को। सबसे पहले किसका आंसर था 143, तो सबसे पहले नैन्सी का आंसर था 143, दूसरे नंबर पर आंसर है विशाल राठौर का, और तीसरे नंबर पर आ, मिस्टर डेविल का आंसर है। चलो बहुत बढ़िया, तो देख लेते हैं एक बार लॉजिक क्या है दोस्तों। तो एक सौ बानवे और एक सौ उनासी कितना कम हुआ है, तेरह की कमी है, तेरह की कमी है। तो प्यारे दोस्तों यहां कितने की कमी है, एक सौ बासठ दस बहत्तर सात उनासी, यानी कि सत्रह की कमी है। तो सर तेरह सत्रह, सर ऐसा तो नहीं है कि तेरह तो सर अभाज्य संख्या है, सर सत्रह भी अभाज्य संख्या है, तो सर ऐसा तो नहीं कि अभाज्य संख्याएं ही कम हो रही हैं। तो तेरह सत्रह के बाद उन्नीस अभाज्य संख्या होगी दोस्त। एक सौ बासठ में से उन्नीस घटाओ तो ये आएगा बारह में से नौ गए तीन, और, और, और पांच में से एक गए चार, और ये एक सौ तैंतालीस। लेकिन सर अपने आप को कंफर्म करने के लिए कि क्या आपने क्वेश्चन सही किया है, प्यारे दोस्तों एक सौ तैंतालीस में से एक सौ तैंतालीस में से आप यहां पर उन्नीस के बाद की अगली संख्या क्या है, तेईस ही तो है, घटा के देखो क्या एक सौ बीस मिल रहा है, यस मिल रहा है। तो इसका मतलब एक सौ तैंतालीस जो आपने लगाया है एकदम सही आंसर लगाया है। इसका मतलब एक सौ तैंतालीस आपने जो लगाया एकदम सही आंसर लगाया है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे दोस्त, मेरे भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। यहां तक बात बराबर है, क्लियर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल आ चुका है बोर्ड पर। आज की क्लास का अगला सवाल आ चुका है बोर्ड पर। तो प्यारे दोस्तों आपको पेपर को लेके क्या तैयारी है, जो मैंने आप लोगों को बताया है कि हम किस तरीके से पढ़ रहे होंगे, हम जल्दी से सिलेबस खत्म करके लास्ट में चार पांच प्रैक्टिस सेट जो कर रहे होंगे, एक बार दिल खुश हो गया ना इस बात से, तो जब क्लास खत्म हो जाए तो क्लास के बाद में एक बार कमेंट करके जरूर जाना कि हाँ भैया हमें इससे विशेष ये फलानी चीज की खुशी मिली है, है ना। लिख देना आज दिल की बातों को। बताओ इसका आंसर क्या है, जल्दी से जल्दी से बताओ, इस जल्दी से बताओ आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का सही सही जवाब क्या हो जाएगा, कैसे करोगे कि सही जवाब क्या है, बताओ भाई जल्दी से जल्दी से बताओ। छह सौ इक्यानवे लकी मौर्य, बहुत बढ़िया लकी मौर्य। दूसरे नंबर पर कौन है? दूसरे नंबर पर है हरिश्चंद्र, बहुत बढ़िया। और तीसरे नंबर पर है कौन? तीसरे नंबर पर कौन है दिखाओ, पूजा सबता, ठीक है। तो देखो भाई ध्यान से, ये बनेगा ग्यारह दूनी बाईस माइनस तीन तो उन्नीस हो गया, हाँ या ना? तो सर यहां पर उन्नीस तिया सत्तावन प्लस दो उनसठ हो गया। सर पहले दो की गुणा थी फिर तीन की गुणा, अब सर दो की गुणा करो तो उनसठ दूनी कितना हो गया सर, उनसठ दूनी हो गया एक सौ अट्ठारह और माइनस तीन करोगे तो एक सौ पंद्रह।
सर एक बार गुणा दो माइनस तीन चल रहा है, फिर गुणा तीन प्लस दो, फिर गुणा माइन, दो माइनस तीन, तो अब करो गुणा तीन प्लस दो, गुणा तीन प्लस दो, तो एक सौ पंद्रह दूनी एक सौ पंद्रह तिया कितना हो गया तीन सौ पैंतालीस और दो तीन सौ सैंतालीस। तो सर अब क्या करूं बेटा, एक बार दो की गुणा, फिर तीन की गुणा, फिर दो की गुणा, फिर तीन की गुणा। अब कितने की गुणा होगी, दो की गुणा होगी। पह, पहले माइनस तीन, फिर प्लस दो, फिर माइनस तीन, फिर प्लस दो, अब माइनस तीन कर दो, तो तीन सौ सैंतालीस में दो की गुणा करके माइनस तीन कर दो, आंसर आ जाएगा। बोलो क्लियर है? जल्दी से बताएंगे सभी प्यारे बहन भाई, क्या यहां तक की बात क्लियर है? तो मैंने कहा तीन सौ सैंतालीस का दो गुना, तो दो सत्ते चौदह का चार हासिल एक, दो सत्ते चौदह का चार हासिल एक, दो चौक आठ और एक नौ, दो तिया छह सौ चौरानवे, तीन माइनस कर दो तो छह सौ इक्यानवे आपका आंसर आ गया। Option number C, option number C मेरे क्वेश्चन का आंसर आ गया। बहुत बढ़िया, थम्स अप करो किस किस का क्लियर हुआ है, किस किस ने अपने आप किया, जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन प्यारे दोस्तों, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बहुत लाजवाब, लाजवाब आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हुए आज की क्लास का तेईसवां सवाल आपके सामने, आज की क्लास का तेईसवां सवाल आपके सामने आ चुका है। बताओ भाई जल्दी से क्या आंसर होगा इस वाले क्वेश्चन का, क्या आंसर होगा इस वाले क्वेश्चन का, मुझे बताओ जल्दी से सही जवाब क्या है, मुझे बताओ जल्दी से सही जवाब क्या हो जाएगा, बताओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ सही जवाब क्या हो जाएगा इस वाले क्वेश्चन का। तो ये बहुत आसान है मेरे दोस्त मेरे भाई, ये एक का वर्ग है, तीन का वर्ग है, छह का वर्ग है, दस का वर्ग है। ध्यान से सुनो, तो ये एक से तीन दो का अंतर, तीन से छह तीन का, छह से दस चार का। अब पांच का अंतर निकालो तो दस और पांच पंद्रह, और पंद्रह का वर्ग कितना, दो सौ पच्चीस, ऑप्शन नंबर डी, दो सौ पच्चीस ऑप्शन नंबर डी मेरे क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बोलो क्लियर है कहानी, यहां तक की बात सब प्यारे दोस्तों को क्लियर है? तो नेक्स्ट चौबीसवां सवाल आज की क्लास का, बताओ इसका जवाब क्या है। आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या है, बताओ भाई जल्दी से। सर इस क्वेश्चन के अंदर गुणा श्रृंखला लगेगी, ध्यान रखना। सर गुणा श्रृंखला लगेगी, ध्यान रखना, क्योंकि यहां पर डिफरेंस बहुत बहुत ज्यादा है। सैंतीस सत्तर का स्पेशली लास्ट की दो संख्याओं का डिफरेंस ज्यादा है।
तो लास्ट की दो संख्याओं के डिफरेंस पर गुणा हमेशा ज्यादा लगती है। तो ध्यान से देख के बताओ क्या होगा। सर ये तो छह दूनी बारह माइनस एक हुआ है, सर ग्यारह दूनी बाईस माइनस दो हुआ है, बीस दूनी चालीस माइनस तीन हुआ है, सैंतीस दूनी चौहत्तर माइनस चार हुआ है और सत्तर दूनी माइनस पांच होगा। बोलो हाँ या ना। बेटा जल्दी से बताओ कितने लोगों को धड़ल्ले से ये बात समझ में आई कि इस क्वेश्चन के पीछे का क्या लॉजिक है, है ना। दो की गुणा एक माइनस दो की गुणा दो माइनस दो की गुणा तीन माइनस दो की गुणा चार माइनस दो की गुणा पांच माइनस सत्तर दूनी एक सौ चालीस माइनस पांच कर दो, एक सौ पैंतीस आंसर लगा दो। मैंने कहा ऑप्शन नंबर डी। बोलो किसी को कोई दिक्कत है दोस्त? किसी भी भाई को कोई भी दिक्कत है मेरे यहाँ, दोस्त यहां तक? और आज की क्लास के लास्ट क्वेश्चन को आपके लिए, आपके लिए मैं होमवर्क में देके जाऊंगा। जल्दी से चलो यहीं बता दो होमवर्क क्या, यहीं बता दो। तो तेईस और छत्तीस का अंतर कितना है? तीन का, सॉरी तीन का नहीं, तेईस दस तैतीस तीन छत्तीस, तेरह का अंतर है। छत्तीस और इक्यावन का कितना है? पंद्रह का अंतर है। सर ये कितना है? सत्रह का है। सर उन्नीस का अंतर निकाल दो, सर उन्नीस का अंतर निकाल दो और आंसर क्या लगा दो? सर सतासी आंसर लगा दो, सत्तासी आंसर लगा दो। दोस्त एक और बात बताऊंगा, गुणा श्रृंखला लगे ये आवश्यक नहीं है प्यारे दोस्त, ऐसे भी हो जाता है कि भाग श्रृंखला लग जाए, जैसे यहां लग रही है छब्बीसवें क्वेश्चन में पांच सौ साठ से अगर मैं भाग दो करूंगा ना तो दो सौ अस्सी आएगा, दो सौ अस्सी से भाग दो करूंगा तो एक सौ चालीस आएगा, एक सौ चालीस से भाग दो करूंगा सत्तर आएगा और सत्तर से भी भाग दो करूंगा ना तो पैंतीस जवाब आएगा, पैंतीस जवाब आएगा। ऑप्शन नंबर बी पर लिखा हुआ है। बोलो यहां तक बात क्लियर हुई है कि नहीं हुई है? बताओ यहां तक पॉइंट क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर भी बता के जाओ जल्दी से। सत्ताईसवें सवाल का आंसर क्या है बताओ भाई जल्दी से। सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही सही जवाब क्या होगा? क्या होगा सही सही जवाब? तो मेरे दोस्त ध्यान से देख के बताओ कि सही जवाब क्या हो जा रहा होगा, यहां पर क्या हो रहा होगा सही जवाब बताएगा भाई कोई मुझे जल्दी से, सही जवाब क्या है, सही जवाब क्या है? तो यहां देखो एक तिया तीन और तीन पंजे पंद्रह और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, लेकिन ये क्वेश्चन मार्क पीछे रह गया, तो ये आएगा दो चौक आठ। तो प्यारे दोस्तों तीन की गुणा पांच की गुणा सात की, तीन दो पांच दो सात, दो दो का अंतर है, तो चार में दो का अंतर ले लो, तो चार और दो छह की गुणा कर दो और आठ छिंग अड़तालीस लगा दो, ऑप्शन नंबर डी। आठ छिंग अड़तालीस लगा दो, ऑप्शन नंबर डी। बेटा बहत्तर कहाँ है, बहत्तर कैसे हो सकता है मेरे दोस्त, अड़तालीस आंसर होगा।
48 मेरे क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट अगला सवाल बताओ, इसका आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। 70 से 66 कितने का अंतर है? 4 का। 66 से 58 कितने का अंतर है? 66 से 58 8 का अंतर है। 58 से 46 कितने का अंतर है? तो ये अंतर कितने का आएगा? ये आएगा 46 और 10 56 दो अट्ठावन बारह का। ये कितने का है? 16 का। तो सर ये आ रहा है 4 8 12 16, 4 8 12 16। अब 20 का अंतर निकालो, 30 में से 20 घटाओ तो 10 आंसर लगाओ, ऑप्शन नंबर ए। बोलो कहानी क्लियर है कि नहीं है? तो प्यारे दोस्तों कुल मिलाकर मैंने आपसे कहा कि आप लोगों की क्लासें लगातार चल रही हैं, बेहतरीन चल रही हैं। कल संडे में अवकाश रहेगा, पुरानी क्लासों का आप लोगों का रिवीजन करना है। आज की क्लास आपको कैसी लगी है क्लास के बाद में कमेंट करके जरूर बताना। एक घंटे के अंदर यानी 56 मिनट मैंने क्लास ली, 28 क्वेश्चन करा के जा रहा हूं, बहुत ऊर्जा के साथ, बहुत ईमानदारी के साथ, बिना, बिना किसी फालतू बात के, केवल और केवल आपके पेपर को ध्यान में रख के देखते हुए। प्यारे दोस्तों हो सकता है थोड़ी सी स्पीड ज्यादा रही हो, लेकिन इतनी स्पीड आप लोगों को रखनी पड़ेगी क्योंकि आप लोगों का अब जो एग्जाम है उसमें समय नहीं है। अभी कमेंट मत करो मेरे साथी, अभी क्लास खत्म होने के बाद जब ऑफलाइन कमेंट हो जाए, वीडियो खत्म हो जाए, तब कमेंट में आज पूरे दोस्तों को बताना है कि भाई आपको आज की क्लास कैसी लगी है। ठीक है दोस्तों, बाकी जितने लोगों ने लाइक नहीं किया है, जाते जाते क्लास को लाइक जरूर कर देना। जितने लोग चिराग बैच वाले हैं, एसएससी जीडी वाले हैं, या जिनके छोटे बहन भाई एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, चिराग बैच लेना चाहते हैं तो जरूर ले लें, और ले लिया है तो बहुत अच्छी बात है। सोमवार से शुरू हो रहा है, 7 तारीख से सुबह 9 बजे reasoning की क्लास लेकर आ जाऊंगा आपके सामने बहुत शानदार तरीके से। और सुबह मैं तो कह रहा हूं 6 बजे से ही करंट अफेयर्स की क्लास सोनवीर सर शुरू कर देंगे। बहुत शानदार तरीके से आप लोग जुड़ जाइए। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में दोस्तों। एक बार लाइक बिना करे क्लास को मत छोड़ के जाना। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।